Hello बच्चों, welcome to Sr classes. तो अभी का ये video एक बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे बनने जा रहा है। वो टॉपिक है कि ऐसा कौन सा Time table हम लोग ये कर लें, अपना लें, जिसको अपनाने के बाद एग्ज़ाम आने से पहले पहले एग्ज़ाम की पूरी तैयारी हो जाए। Time table का video सबसे ज़्यादा डिमांड में है अभी ये, ठीक है बच्चों। तो मैं आपको आज इसी टॉपिक पे video देने वाला हूँ, लेकिन आ, video को स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। बच्चे कितने तरह के होते हैं पहले मैं ये बता देता हूँ। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो video देख तो लेते हैं, Time table का video देख लिया, लेकिन कभी उनसे फॉलो नहीं हो पाता, और जब उनसे फॉलो नहीं हो पाता है तो फिर वो थोड़े से डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो वैसे बच्चों के लिए क्या है भाई, वो क्या करें, उसके लिए भी है इस video में, मैं उनके लिए भी कुछ बातें बताऊँगा। कुछ बच्चे वैसे होते हैं जो एकदम स्ट्रिक्टली फॉलो कर लेते हैं, ठीक है, तो वो बच्चे लास्ट तक बने रहें, उनके लिए भी मैं बताऊंगा कि आपको ऐसा कौन सा पढ़ना है, मतलब कि किस तरीके से पढ़ना है, कितना घंटे पढ़ना है, कौन सा विषय कब पढ़ना है, ये सारी बातें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले उन बच्चों के लिए जो video देख लेते हैं, Time table का video देख लिया, मोटिवेशनल video देख लिया, और देखने के बाद थोड़े से मोटिवेट भी हो जाते हैं, और जब वो Time table को फॉलो करने की कोशिश करने लगते हैं तो उनसे फॉलो नहीं हो पाता। वजह पता है, केवल एक वजह है कि वो Time table इतना हार्ड होता है उनके लिए, इतना स्ट्रिक्ट होता है कि वो उसको फॉलो ही नहीं कर पाते। तो वैसे बच्चे जिनसे इस तरीके का Time table फॉलो नहीं हो पाता है, वो बच्चे कभी भी Time table को फॉलो करने की कोशिश ही ना करें। तो फिर वो क्या करें, पढ़ाई छोड़ दें? बिल्कुल नहीं। उनके लिए एक अलग से काम है। काम ये है कि वो एक टारगेट सेट करें कि मुझे दिन में इतना पढ़ना है, Time table के अनुसार नहीं कि दो से चार हमें पढ़ना है। अब होता क्या है इसमें ना कि दो से चार हमने वहाँ पे लिख दिया, अगर दो बज के पच्चीस मिनट भी हो गया ना तो फिर बोलेंगे कि ओहो आज का तो Time table हमारा ख़राब हो गया, अब चलो कल से इसको ये करेंगे। अब कल से जैसे ही अपने दिमाग में आया कि कल से पढ़ेंगे, आज की पूरी पढ़ाई चौपट हो गई। तो हमें आ, उस तरीके से फिर आगे नहीं बढ़ना है। वैसे बच्चे जो मतलब फॉलो नहीं कर पाते उनके लिए है, वो क्या करेंगे, वो टारगेट सेट करेंगे कि आज हमें पूरे दिन में ये टॉपिक को या तो इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेना है, कवर कर लेना है। और वो बच्चे जो टारगेट बनाएंगे वो टारगेट ऐसा बनाए कि हाँ उसको अचीव कर सके। ऐसा नहीं कि खूब बड़ा सा टारगेट ले लें कि पूरा का पूरा बुक पढ़ जाना है, नहीं हो पाएगा तो वो भी नहीं हो पाएगा आपसे, मतलब कि ये जो टारगेट बनाने वाला जो हम लोगों ने प्रोसेस स्टार्ट किया वो भी नहीं हो पाएगा। तो टारगेट हमें ऐसा सेट करना है कि हाँ भाई उसे हम अचीव कर सकते हैं, और आप पूरी ईमानदारी से कोशिश कीजिएगा कि हाँ आप उसे अचीव कर लें। ये कैसे बच्चे होते हैं, तो कुछ बच्चे जो मतलब सही से बैठ के पढ़ नहीं पाते लगातार, और कुछ ऐसे बच्चे जो कहीं पे काम कर रहे होते हैं किसी कारणवश, उनके लिए ये बातें थी। अब हम लोग बढ़ते हैं कि जो बच्चे अब बढ़िया से एकदम Time table को फॉलो कर पाते हैं उनके लिए क्या है। तो सबसे पहले तो आप अपने से एक सवाल पूछ लीजिएगा। सवाल ये है कि आप दिन में पढ़ने वाले बच्चे हैं या रात में। दो तरह के बच्चे होते हैं इसमें, जो Time table को फॉलो कर पाते हैं उनमें।
दिन में पढ़ने वालों के लिए भी मैं यहाँ पे बताऊँगा कि उनको कैसे पढ़ना है, रात में पढ़ने वालों के लिए भी मैं बताऊँगा। तो सबसे पहले मैं रात में पढ़ने वालों के बारे में बता दूँ। रात में पढ़ने वालों को मैं ये बता देता हूँ, मतलब मान के चल रहा हूँ कि आप कम से कम दो बजे तक जाग रहे हो। अगर आप दो बजे तक जागते हो तो किस तरीके से पढ़ना है, आप शुरुआत करोगे शाम साढ़े छः बजे से। साढ़े छः बजे से पेन पेपर लेकर के बैठ जाइए और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। आपको पढ़ना है तकरीबन यहाँ पर दो घंटा, दो घंटा पढ़ना है, ठीक है बच्चों, साढ़े छः से लेकर के साढ़े आठ तक, ठीक। आप इसमें क्या पढ़ोगे, तो इसमें आप साइंस पढ़ लो, ठीक, या तो फिर सोशल साइंस पढ़ लो, कोई भी साइंस या सोशल साइंस में से आप उठा करके पढ़ लो। दो घंटा कैसे पढ़ेंगे, लगातार मतलब बैठ गए और बैठ करके पढ़ लें ना, बिल्कुल नहीं। दो घंटा लगातार आपको नहीं पढ़ना है, हर आधे घंटे के बाद पाँच मिनट का एक गैप ले लेना है। पाँच मिनट का गैप का मतलब क्या है कि उठ करके थोड़ा सा टहल लिए, ये नहीं कि बेड पे लेट गए, लेट गए तो पंद्रह मिनट चला जाएगा, ठीक है। उठ करके थोड़ा सा टहल लिए, बदन हाथ सही हो गया, ऐसे वैसे कर लिया, ठीक है, जरा देख लिया मम्मी क्या कर रही है, बहन क्या कर रही है, ठीक है, ये सब कुछ हम लोग देख करके फिर से आकर के पढ़ने बैठ गए। और अगर आप कुछ ऐसा ये टॉपिक पढ़ रहे हैं, कुछ ऐसा चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसमें कुछ लिखने के लिए नहीं है, तो फिर बोर हो जाओगे पढ़ते पढ़ते। तो कैसे पढ़ना है बच्चे, तो पढ़ने का तरीका ये होगा कि हम टहल टहल के पढ़ेंगे, थोड़ा सा जोर से बोल करके पढ़ेंगे ताकि आपकी वो आवाज़ आपके कानों तक पहुंचे। अगर आप बोल के पढ़ोगे ना, आपको ज़्यादा याद होगा, ठीक है। ये रहा हमारे पढ़ने का तरीका। तो दो घंटा हम यहाँ पर पढ़ लिए, ठीक है, साढ़े छः से लेकर के साढ़े आठ तक। उसके बाद आधा घंटा का एक गैप लीजिए, अगर चाय वाय पीते हैं तो चाय वाय पी लीजिए। थोड़ा सा गैप लेने का मतलब ये नहीं कि बिस्तर पर लेट जाइए, थोड़ा सा टहल लीजिए। नौ बज गया, अब नौ से ग्यारह एक बार फिर से आप पढ़ना स्टार्ट कर दो। और इस बार आप क्या करोगे बच्चे, अगर आपने पहले सोशल साइंस पढ़ा है तो इस बार आप क्या पढ़ोगे, साइंस पढ़ोगे। और अगर पहले आपने साइंस पढ़ लिया है दो घंटा, तो आप इस बार क्या करोगे, सोशल साइंस पढ़ोगे, ठीक है, ये पढ़ोगे। और वही वाला तरीका रहेगा। तरीका क्या रहेगा कि हर आधे घंटे के बाद, आधा घंटा चालीस मिनट के बाद पाँच मिनट का एक गैप ले लेना है। विज्ञान कहता है कि कोई भी काम को, चाहे कितना ही अच्छा काम क्यों ना हो, पैंतालीस मिनट तक अगर आप लगातार करते हो ना तो आप उब जाओगे। आपको एक करोड़ रुपये का फ़ायदा वाला भी कोई स्कीम आपको समझा रहा होगा और पैंतालीस मिनट से ज़्यादा आपका समय ले लिया है, जैसे ही छियालीसवें मिनट पर जाएगा ना, आप उतनी कंसंट्रेशन से आप उस काम को, उस स्कीम को नहीं सुन पाएंगे। ये विज्ञान बोलता है। तो पैंतालीस मिनट से ज़्यादा का तो कभी कोई ये लेना ही नहीं, कोई सीटिंग इतनी लंबी नहीं लेना है कि जो कि पैंतालीस मिनट से ज़्यादा लंबा हो जाए, ठीक है, इतना लंबा सीटिंग नहीं लेना है हम लोगों को। बस तीस से चालीस मिनट होते होते पाँच मिनट के लिए उठ के थोड़ा सा टहल लेना है। दो घंटा आपको यहाँ पे क्या पढ़ना है, या तो साइंस पढ़ोगे या तो सोशल साइंस पढ़ोगे, ठीक है। अगर आपने पहले साइंस पढ़ लिया है तो बाद में सोशल साइंस पढ़ोगे, और अगर सोशल साइंस पढ़ लिया है तो बाद में साइंस पढ़ोगे। तो अब कितना बज गया, अब बज गया ग्यारह। ग्यारह जैसे ही बज जाए खाना पीना खा लीजिए। खाना कितना खाना है, खूब ढेर सारा नहीं खा लेना है, जैसे ही ढेर सारा खा लोगे ना बस नींद आ जाएगी, तुरंत बिस्तर पकड़ लोगे।
तो आपको इतना ही खाना है कि आप फिर से बैठ सको। हाँ, साढ़े ग्यारह हो जाए आप फिर से बैठिए और इस बार तकरीबन आप अढ़ाई घंटा पढ़िए। कितना बच्चों? अढ़ाई घंटा आपको पढ़ना है लगातार। और इस वक्त आप क्या पढ़ोगे? इस वक्त अगर आपने कुछ रटने वाला, कुछ याद करने वाला चीज़ उठा लिया ना तो नहीं पढ़ पाओगे। तो इस टाइम पे आपको मैथमेटिक्स पढ़ना है। मैथ बनाइए, सॉल्व कीजिए। मैथ को किस तरीके से सॉल्व करना है, एक चैप्टर को किस तरीके से जल्दी रिवाइज कर लेना है, इस पर एक सेपरेट video बना दूंगा, ठीक। तो इस टाइम पे आपको मैथमेटिक्स पढ़ना है। तकरीबन कितना पढ़ना है, डेढ़ बजे तक आप पढ़िए। हाँ, मतलब तब तक पढ़िए जब तक नींद ना आने लगे, तब तक आप पढ़ते रहिए। डेढ़ बजे तक पढ़िए। हाँ जी, डेढ़ बजे के बाद फिर उठिए। उठ करके थोड़ा बहुत अगर आपको कुछ और खाना है, देखिए किचन में जा करके देखिए कि हाँ भाई कुछ बचा हुआ है, क्योंकि भूख बड़ी लगती है और नींद बड़ा आता है। भूख की सबसे बड़ी दवा पढ़ाई और नींद की सबसे बड़ी दवा पढ़ाई। अगर आप पढ़ोगे नींद आएगी, आप पढ़ोगे तो भूख भी लगेगी। तो जा करके कुछ खा पी लीजिए और खाने के बाद आराम से दो बजते बजते सो जाइए, ठीक है। हाँ, ये काम आपको करना है रात में। इतना सब कुछ कर लिया, अब बच जाते हैं कि भाई हिंदी और संस्कृत कब पढ़ेंगे। तो आप सुबह में, अगर आप रात में इतना देर तक जाग रहे हो तो साढ़े सात आठ बजे तो उठोगे, उससे पहले नहीं उठ पाओगे, उठना भी नहीं है। कम से कम नींद भी आपको साढ़े छः घंटे की ले लेनी है, ठीक है। तो साढ़े आठ मान के चल रहा हूँ कि आप उठ रहे हैं, ठीक। उठ करके बढ़िया से फ्रेश व्रेश हो जाइए। उसके बाद आप दिन में तकरीबन दो से अढ़ाई घंटा समय निकालिए। दो से अढ़ाई घंटा आपको निकालना है। दो घंटा अगर आप निकाल रहे हैं तो एक घंटा आप हिंदी को दे दीजिए और एक घंटा आप ये को संस्कृत को दे दीजिए, ठीक है। और उर्दू पढ़ने वाले बच्चे क्या करेंगे, उर्दू को दे देंगे। हाँ जी, तो इस तरीके से आपका जितना भी सब्जेक्ट है वो सारा का सारा कवर हो जाता है रात वाले बच्चों के लिए, ठीक। अब कुछ बच्चे होते हैं जो दिन में पढ़ाई करते हैं, तो दिन में कैसे पढ़ाई करना है भाई? तो मैं मान के चल रहा हूँ सुबह उठने वाले, दिन में का मतलब जो सुबह उठते हैं, तो आप चार बजे उठ जाइए। अगर आप चार नहीं उठ रहे हैं तो साढ़े चार तो पक्का उठ जाइए। और साढ़े चार उठने के बाद पाँच बजे से पढ़ने बैठ जाइए। पाँच से सात एकदम लगातार आपको पढ़ते रहना है। फिलहाल अभी जो टाइम है तो अभी तो आप पहले ही उठ सकते हो। चार उठ जाइए, साढ़े चार से स्टार्ट कीजिए, साढ़े चार से साढ़े छः बजे तक दो घंटा एक लंबा सा बिना हिले डुले, बिना हिले डुले का मतलब ये नहीं कि मतलब बिना इधर उधर घूमे फिरे, दो घंटा सुबह सुबह आप लगातार पढ़ सकते हो। इतना है, सुबह सुबह का टाइम ऐसा होता है ना कि हमारा बॉडी बहुत ज़्यादा हरकत नहीं चाहती है, ठीक। आप आराम से लगातार पढ़ सकते हो। आप दो घंटा लगातार पढ़िए। क्या पढ़ेंगे इस टाइम पे? तो जो याद करने वाली चीज़ें हैं, जैसे कि विज्ञान में कुछ याद करने का है तो आप वो पढ़ लीजिए, सोशल साइंस में याद करने वाली चीज़ें हैं तो आप उसे पढ़ लीजिए। हाँ, इस टाइम पे वही पढ़ना है, याद करने वाली चीज़ें पढ़नी है। इतना हो गया। तो अब बज गए सात, मान के चल रहा हूँ कि सात बज गए। थोड़ा उठिए, ब्रश व्रश कीजिए और करने के बाद आप थोड़ा बहुत अगर चाय वाय पीते हैं तो चाय पी लीजिए, वरना मैं तो यही कहूँगा कि विद्यार्थी जीवन में चाय ना ही पिएँ तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। लेकिन अगर आप पीते हैं तो पी लीजिए। और पीने के बाद आप अगर कोचिंग वगैरह है तो वो चले जाइए, अगर कोचिंग नहीं है तो आधे घंटे के बाद आप फिर से पढ़ने को बैठ जाइए और तब तक पढ़िए जब तक ब्रेकफास्ट ना बन जाए घर में, ठीक है। हाँ, उसके बाद ब्रेकफास्ट बन गया तो आप नाश्ते पर बैठ जाइए। अच्छा, तो इस वक्त आप क्या पढ़ेंगे? तो इस वक्त आपको पढ़ना है कोई भी हल्का सा सब्जेक्ट। हल्का सा सब्जेक्ट मतलब जिसको पढ़ने में बहुत ज़्यादा जोर ना लगाना पड़े, ठीक है, जैसे कि संस्कृत हो गया, जैसे कि हिंदी हो गया। क्यों भाई? क्योंकि अभी अभी तो हम इतना लंबा चौड़ा दो घंटा लगातार पढ़ करके आ रहे हैं, थक गए हैं, तो ऐसा फिर से एक भारी सा उठा लोगे ना तो दिमाग पे ज़्यादा जोर पड़ जाएगा। ऐसा नहीं करना है, हल्का सा एक सब्जेक्ट उठाना है और उसको आराम से धीरे धीरे पढ़ना है, चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ते चल जाना। पूरी किताब को ना रीडिंग मारना है बच्चे, हाँ, पूरा किताब आपको रीडिंग मार देना है। तो ये हो गया, या तो आप हिंदी पढ़ लो या तो आप संस्कृत पढ़ लो, और पढ़ने के बाद नाश्ते का टाइम हो जाएगा, नाश्ता कर लीजिए, कोचिंग वगैरह है तो कोचिंग चले जाइए। वहाँ से जब आते हैं तो आपको दो घंटा फिर से पकड़ना है। वो दो घंटा कब होगा भाई? दस से बारह हो जाए, ग्यारह से एक हो जाए, कभी भी दो घंटा आपको पकड़ लेना है। तो आप क्या कीजिए भाई, अगर आपने सुबह में साइंस पढ़ लिया है, ठीक, तो इस टाइम पे सोशल साइंस पढ़ लीजिए, और अगर सुबह में सोशल साइंस पढ़ लिया है तो इस टाइम पे साइंस पढ़ लीजिए, ठीक है। ये काम आपको करना है दो घंटा। और ये दो घंटा कैसे करोगे? बस वही आधे घंटे वाले फॉर्मूला लगाना है। आधा घंटा चालीस मिनट के बाद आपको क्या करना है, पाँच मिनट का ब्रेक ले लेना है, और इस तरीके से आपको अपनी पढ़ाई आगे बढ़ाते जानी है, ठीक। यहाँ तक समझ में आ गया। शाम होने से पहले एक घंटा आप और पढ़ लीजिए। एक घंटा आप और क्या पढ़ोगे, तो कोई ऑब्जेक्टिव वगैरह देख लिया, कोई ऐसा चीज़ जो कि फॉर्मूला वगैरह है तो उसको रट लिया, हल्का सा ऐसे, मतलब एकदम आराम आराम से हल्की हल्की चीज़ें उसको देखते रहिए, ठीक है। ये एक घंटा और पढ़ लीजिए आप किसी भी टाइम। अब शाम हो गया, आ, कुछ बातें और बताऊंगा मैं, ठीक है, हाँ, अपने पे भी ध्यान देना, वो भी मैं बताने वाला हूँ। शाम हो गया, थोड़ा सा जाके खेलिए। रात में पढ़ने वाले बच्चे हैं तब भी, और दिन में पढ़ने वाले बच्चे हैं तब भी, शाम में एक घंटा खुद पे ज़रूर ध्यान देना है। अगर ध्यान देने का मतलब ज़रा बाहर निकलिए, टहलिए, घूमिए फिरिए, ठीक है, ये काम आपको करना ही करना है। ओके बच्चों, एक घंटा आपको इस तरीके से बिता देना है, ठीक। लड़के तो बाहर घूम लेंगे, लड़कियाँ तो आप ज़रा दोस्त से बात कर लो, कॉल कर लो, मम्मी को देख लो, बहन को देख लो, भाई को देख लो, कुछ कर लो यार, मोबाइल में बहुत सारे गेम है, आधा घंटा दे दो उसको, हाँ दिमाग फ्रेश होता है, दिमाग फ्रेश रहेगा तभी तो काम करेगा। फिर आप साढ़े छः बजे आप भी बैठ जाओ पढ़ने के लिए शाम में, और दो घंटा आप मैथमेटिक्स बनाओ। हाँ, मैथ का टाइम आपको रात में देना है, दो घंटा मैथमेटिक्स बनाइए, कितना हो जाएगा, साढ़े आठ हो जाएगा। अगर थोड़ा सा और आपका दिल करे कुछ पढ़ने का तो कोई हल्का सा सब्जेक्ट फिर उठा लो, थोड़ा सा और पढ़ लो, और पढ़ने के बाद आप नौ बजते बजते सो जाओ, ठीक, क्योंकि सुबह में उठना पड़ता है। तो इस Time table को अगर आप फॉलो करते हैं तो मुझे पूरा यकीन है कि एग्ज़ाम आने से पहले एग्ज़ाम की पूरी पूरी तैयारी आप कर लोगे, ठीक। ऐसा नहीं होगा कि एग्ज़ाम सर पे आ गया, अभी यहाँ पे दो चैप्टर बचा हुआ है, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, एकदम मुकम्मल तैयारी होगी आपकी। तो अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हाँ सर मुझे अच्छा लगा, फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। अच्छा लगा तो एक और काम कर सकते हैं, video को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर करके अपने दोस्तों के पास इस video को जरूर भेजना। तो thank you, thanks for watching. बने रहिए Sr classes के साथ।